Hello and welcome guys, स्वागत है आपके अपने Channel IND PLUS में। गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Postpe Pay Later को ईएमआई में कैसे कन्वर्ट करें। अगर आपने ज़्यादा अमाउंट यूज कर लिया और आपके पास ईएमआई पे करने के पैसे नहीं है तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे इस अमाउंट को ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो, क्या चार्जेस लगते हैं और क्या प्रोसेस होता है इसको ईएमआई में कन्वर्ट करने के लिए। तो पूरा प्रोसेस गाइस आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो कंटिन्यू देखते रहिए, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ भाई चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गाइस मैंने जो है एक हज़ार रुपये यूज कर रखे हैं और मैं इसको कन्वर्ट करने वाला हूँ ईएमआई में और देखने वाले हैं यहाँ पे कि हमें कितना टाइम मिलता है, क्या चार्जेस लगते हैं और क्या इंटरेस्ट लगाया जाता है अगर हम इस अमाउंट को ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम सिंपली पे नाउ पे पे नाउ पे क्लिक करने के बाद गाइस आप जो है पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाओगे, जहाँ पे आपको जो है you are outstanding due amount बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाते हैं, एक तो पे नाउ और दूसरा कन्वर्ट टू ईएमआई। पे नाउ का मतलब ये हो गया कि आप जो है इसका टोटल अमाउंट पे करना चाहते हो। कन्वर्ट टू ईएमआई का मतलब ये हो गया कि आप जो है इस अमाउंट को ईएमआई में कन्वर्ट करना चाहते हो तीन महीने छः महीने के लिए, जितना भी ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, कन्वर्ट टू ईएमआई का ऑप्शन आ रहा है तो इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हो गाइस आपके सामने जो है ईएमआई का ऑप्शन आ जाएगा, यानी ईएमआई प्लान आ जाएंगे, ठीक है, कि आप जो है कितने महीने के लिए लेना चाहते हो। सबसे पहले तो गाइस आप लोग यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लो, जो कि 1.5% पर ईएमआई यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है, जो कि यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट नब्बे रुपये चार्ज करा जाएगा हमसे छः महीने में। यानी कि मैं जो है इस एक हज़ार रुपये को ईएमआई में कन्वर्ट करता हूँ छः महीने के लिए, तो 1.5% पर ईएमआई इंटरेस्ट चार्ज करेगा, जो कि यहाँ पे टोटल नब्बे रुपये बताया जा रहा है, यानी कि इंटरेस्ट यहाँ पे नब्बे रुपये बताया जा रहा है। और जो कि नीचे देख सकते हो टोटल अमाउंट यहाँ पे जो है एक हज़ार नब्बे रुपये हमें पे करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे गाइस अगर आप इसको ईएमआई में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप जिस टाइम इसको ईएमआई पे कन्वर्ट करोगे उसी टाइम आपको एक ईएमआई पे करनी पड़ेगी। यानी कि अभी मैं इसको ईएमआई पे कन्वर्ट करूंगा तो मुझे इंस्टेंट अभी जो है मेरी ईएमआई देख सकते हो वन एट वन यहाँ पे ईएमआई है, यानी कि एक सौ इक्यासी रुपये की मेरी पर ईएमआई जाने वाली है सिक्स मंथ तक। तो मैं यहाँ पे इसको ईएमआई पे कन्वर्ट करता हूँ तो मुझे एक सौ इक्यासी रुपये अभी पे करने होंगे और बाकी का जो बचा अमाउंट वो पाँच ईएमआई में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि एक ईएमआई तो हमने ऑलरेडी यहाँ पे पे कर दिया, बाकी की पाँच ईएमआई यहाँ पे रह जाएंगी। अब जैसे जैसे यहाँ पे आप लोग जो है मंथ कम करते जाओगे, यानी ईएमआई कम करते जाओगे, तो यहाँ पे आपका जो ईएमआई अमाउंट है वो बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट आपका जो है कम होता जाएगा, यानी इंटरेस्ट अमाउंट है वो कम होता चला जाएगा, ठीक है। जो कि यहाँ पे चार महीने के लिए करोगे तो और भी कम हो जाएगा और तीन महीने के लिए करोगे तो और भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस आप लोग जो है तीन महीने से लेकर छः महीने तक इसकी अमाउंट को ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो, जो कि इंटरेस्ट कोई खास नहीं है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कितना इंटरेस्ट लग रहा है, मेरे ख्याल कोई ज़्यादा नहीं है यहाँ पे इंटरेस्ट, ठीक है। तो अगर आप लोगों को इसको ईएमआई पे कन्वर्ट करना है तो काफ़ी आसानी से कन्वर्ट कर सकते हो, जो कि आप लोगों को तीन से छः महीने तक का यहाँ पे ऑप्शन दिया जाता है और ईएमआई अमाउंट भी यहाँ पे काफ़ी कम है। अब यहाँ पे मिनिमम आप लोग हज़ार रुपये ही ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो।
अगर आप लोगों की लिमिट 500 या फिर आपने पाँच सौ रुपये, आठ सौ रुपये या नौ सौ रुपये यूज कर रखे तो मेरे ख्याल आप लोग उसको शायद EMI पे कन्वर्ट नहीं कर सकते हो। बाकी आप लोग जो है ट्राई करके देख लोगे, क्योंकि मैंने जो है एक अकाउंट पे पाँच सौ रुपये EMI पे कन्वर्ट करने की कोशिश करी तो, तो वहाँ पे जो है मिनिमम EMI अमाउंट हज़ार रुपये बताया जा रहा, यानी कि आपका कम से कम हज़ार रुपये होना चाहिए EMI में कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे बात करें इसकी टर्म एंड कंडीशन की या फिर अदर चार्जेस की, तो वो भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएंगी, जो कि यहाँ पे आपका नाम, पैन कार्ड का नंबर हो जाएगा, जो कि यहाँ पे क्रेडिट फैसिलिटी सैंक्शन लेटर आप लोगों को दिखाया जाएगा, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पे इसकी टर्म एंड कंडीशन में देख सकते हो। काफ़ी लंबा चौड़ा टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे आप लोगों को मिल जाता है, जिसमें आपका नाम, मोबाइल नंबर और EMI यहाँ पे नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट, यानी कि अप टू छः महीने के लिए आप जो है इसको किस्त पे ले सकते हो, यानी इंस्टॉलमेंट में कन्वर्ट कर सकते हो। और यहाँ पे परचेजिंग ऑफ लोन बताया जाएगा, पर्सनल यूज, यानी कि ये पर्सनल यूज के लिए है, जो भी है बाउंसिंग चार्जेस जो भी है यहाँ पे सब बता दिया जाएगा। जैसे बाउंसिंग चार्जेस यहाँ पे नील बताए जा रहे हैं और प्री पेमेंट चार्जेस भी नील बताया जा रहा है, यानी आप टाइम से पहले कर दोगे तो उसके भी कोई चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। यहाँ पे गाइस आप लोगों को काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, यानी काफ़ी सारी डिटेल मिल जाती है, जो कि इसकी टर्म एंड कंडीशन बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी होने वाली है। अगर आप लोग चाहो तो इसको ओपन करके काफ़ी आसानी से और काफ़ी बारीकी से पढ़ सकते हो, ठीक है। जो कि यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप लोग दो महीने के लिए इसके अमाउंट को EMI पे कन्वर्ट करते हो तो आपको 1.5% से लेकर 2.25% तक पर मंथ यानी कि पर EMI आपको देना पड़ सकता है। वहीं अगर आप लोग तीन महीने के लिए इसके EMI ले लेते हो तो आपको 1.5% से लेकर 2% तक का आपको इंटरेस्ट चार्ज किया जा सकता है, ठीक है। वहीं गाइस अगर आप लोग जैसे जैसे इसमें मंथ बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे इंटरेस्ट आप लोगों का कम होता जाएगा। जैसे यहाँ पे अगर आप लोग चार महीने के लिए ले लेते हो तो 1.5% से लेके 1.88% तक आपको देना पड़ सकता है यहाँ पे इंटरेस्ट, ठीक है। तो इसी प्रकार के गाइस यहाँ पे चार्जेस वगैरह आप लोगों को काफ़ी सारे मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे डेमो के तौर पे बताया भी जाएगा कि आपकी जो है प्रिंसिपल अमाउंट हज़ार रुपये, नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट यहाँ पे तीन है, टोटल इंटरेस्ट आपको इतना लगेगा और टोटल EMI आपकी इतनी बनेगी, ठीक है। टोटल रीपेमेंट आपको इतनी करनी पड़ेगी। तो ये यहाँ पे सभी चीज़ें आपको बता देगा। और यहाँ पे ओवर ड्यू इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे 0.1% पर डे यहाँ पे आपसे चार्ज लिया जाएगा, जो कि छः से छत्तीस महीने तक आपसे ये चार्ज लिया जा सकता है, ठीक है। अगर आपका जितने दिन भी अमाउंट यहाँ पे ड्यू रहेगा उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे चार्ज करा जाएगा, यानी 0.1% पर डे आपसे यहाँ पे चार्ज करा जाएगा, ठीक है। और उसके बाद और भी यहाँ पे काफ़ी सारी डिटेल आप लोगों को मिल जाती है इसकी टर्म एंड कंडीशन वाले पेज पे, जो कि मेन मेन डिटेल वही हो गई गाइस कि आप जो है EMI पे कन्वर्ट करते हो तो आपको कितना टाइम मिलेगा और कितना चार्जेस आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाएगा। बाकी गाइस इसकी जो टर्म एंड कंडीशन है बहुत लंबी चौड़ी है, आप लोग चाहो तो भैया काफ़ी आसानी से आके आप पढ़ सकते हो, ठीक है गाइस। यहाँ पे आप लोगों के सामने EMI सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि थ्री से छः महीने तक, और आप लोग यहाँ पे कम से कम एक हज़ार रुपये ही EMI में कन्वर्ट कर सकते हो। तो आप लोगों को जितनी EMI चाहिए वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टोटल ड्यू बता देगा कि आपका एक हज़ार रुपये है और आप इसको कन्वर्ट कर रहे हो EMI पे, ठीक है, जो कि आपकी EMI होने वाली है तीन सौ अड़तालीस पॉइंट पैसे, यानी तीन सौ अड़तालीस रुपये और तैंतीस पैसे आपकी ईएमआई होने वाली है। जिसमें से गाइस आप लोग एक ईएमआई अभी पे कर रहे हो, बाकी के दो ईएमआई आपको बाद में पे करनी पड़ेगी, ठीक है। यानी कि आप तीन ईएमआई में इसको कन्वर्ट कर रहे हो, एक ईएमआई का अमाउंट अभी आपको पे करना पड़ेगा, बाकी के दो ईएमआई आपकी बाद में जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस आप लोग जो है ईएमआई पे कन्वर्ट करना चाहते हो तो नीचे पे का ऑप्शन आ रहा है, आप लोग इस अमाउंट को जैसे ही पे कर दोगे वैसे ही आपका ये अमाउंट ईएमआई पे काफ़ी आसानी से कन्वर्ट हो जाएगा। बाकी गाइस यहाँ पे इंटरेस्ट या फिर चार्जेस वगैरह कोई खास ज़्यादा नहीं है, 1.5% यहाँ पे पर ईएमआई जो कि पर मंथ आप लोग समझ लो या फिर पर ईएमआई जो भी है ये आप लोगों को यहाँ पे लगने वाला है। और आप लोग काफ़ी आसानी से इसके अमाउंट को ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो बिना कोई दिक्कत के। आप लोग कम से कम एक हज़ार रुपये से लेके आपकी जितनी लिमिट है, जितना भी अमाउंट आपने यूज कर रखा उसको ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो। तो अगर आप लोगों को ईएमआई पे कन्वर्ट करना है तो आप लोग जो है काफ़ी आसानी से कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि अब तो बिल सभी का जनरेट हो चुका होगा, तो सभी के पास पे नाउ का ऑप्शन और कन्वर्ट टू ईएमआई का ऑप्शन तो ऑलरेडी आ चुका होगा। अगर आप लोग इसके ड्यू डेट तक अमाउंट पे नहीं कर पाते तो आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चार्जेस लग जाते हैं। अगर आप लोगों के पास बैलेंस नहीं है तो काफ़ी अच्छी बात है, आप लोग इसको ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो। तो I hope दोस्तों कि आप लोगों को थोड़ी बहुत ये वीडियो पसंद आई होगी। गाइस थोड़ी बहुत ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ भाई वीडियो लाइक कर देना, और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.